किड़ वाचिज में बच्चों के लिए सबसे ज्यादा यह क्लेक्शन चल रही है आज हम इस वाच की टाइम कंफिग्रेशन के बारे में बात करेंगे यहां आप बैंड पे देखेंगे टच बटन है टच बटन को प्रेस करने से टाइम विजिबल होता है इसी बटन से टाइम कंफिग्रेशन भी होते हैं अगर हम प्रेस करके पाइंट सेकंड के लिए इसे प्रेस करके रखते हैं पाइंट सेकंड के बाद आप देखेंगे आवर्स का ब्लिंक हो रहा है तो आप इसे कि नॉर्मली जैसे हम प्रेस करते हैं नॉर्मल प्रेस करना है और जो आपका करन्ट टाइम होगा उसे सेट कर लेना फिर पाइंट सेकंड के लिए प्रेस करोगे तो यह मिनट्स पे शिफ्ट हो गया मिनट्स मेरा भी करन्ट है आठ पैंट आलिस तो मैं आठ पैंट आलिस कर देता हूं कि यह आपका 2022 चल रहा है तो हम यह को 2022 कर देते हैं कि यह के बाद कि मंत सैवन्थ है कि डेट तो डेट अभी जो करन्ट चल रही है आज 12 है तो मैं यहां से इसे 12 कर देता हूं 5 seconds के लिए प्रेस करोगे तो step अगले step पे shift हो जाओगे और continuously प्रेस करोगे तो जो आप step पे हो उस step को set कर पाओगे तो यह देखिए अभी time lock हो गया हम यहां से प्रेस किया time आपको visible हो रहा है 845 जो dot का sign आ रहा है यह am pm के लिए होता है dot हो तो pm अगर dot नहीं है तो am थोड़ी दे प्रेस करेंगे करेंगे तो portion blink हो जाएगा अगर आप कि वन बावन प्रेस करेंगे तो time set कर पाएंगे 5 seconds के लिए प्रेस करेंगे तो वन बावन अगले step पे shift होते जाएंगे पर सीज़र बड़ा simple है फिर भी अगर कोई issue आता है आपको time configuration में तो contact कर सकते हैं मुझसे kids watch digital time thank you very much